हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं गौरव कुमार पांडे। पानीपत हो या करनाल, नांगल चौधरी हो या हो फतेहाबाद, जगह अलग अलग लेकिन समस्या एक। सवाल पूछती स्वास्थ्य व्यवस्था। सवाल कई, उनमें से सबसे बड़ा सवाल डॉक्टरों की कमी का है, लेकिन इन सब के बीच अनिल विज ने समस्या का समाधान ढूंढा है।
स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करना किसी भी सरकार की बड़ी जिम्मेदारियों में से एक है। हालांकि हरियाणा के हालात सबको पता हैं। हर रोज कहीं ना कहीं से अस्पतालों की बदहाली की खबरें आती रहती हैं, डॉक्टरों की कमी की खबरें आती रहती हैं। ऐसे में गब्बर ने इस समस्या का नया समाधान ढूंढा है।
हम बिल लाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी आदमी सरकारी अस्पतालों से एमबीबीएस करे वो एक या दो साल के लिए हरियाणा के सरकारी अस्पतालों में नौकरी करे, जनता को सेवा दे। एक डॉक्टर बनाने के ऊपर सरकार बहुत पैसा खर्च करती है, इसलिए उनका भी ये फर्ज बन जाता है कि वो ये काम करें।
हालांकि इसमें कितना समय लगेगा, ये कितना कारगर होगा, कितनी कामयाबी मिलेगी और क्या सिर्फ इतने से डॉक्टरों की कमी दूर हो पाएगी, कुछ बड़े सवाल जरूर हैं। लेकिन जब तक ये व्यवस्था बनती है तब तक मरीजों की समस्या का समाधान कैसे होगा, ये भी बड़ा सवाल है और डॉक्टरों की कमी बरकरार है।
मैं स्किन के मैडम को दिखाने आया था, तो अभी मेरे को घंटा हो गया यहाँ दवाई के लिए।
तो किस प्रकार की परेशानी हो रही है आपको?
परेशानी सबसे बड़ी तो ये है कि अंदर जो सप्लाई के लिए होते हैं वो एक ही बंदा है, अगर उसकी जगह दो चार हो तो फिर ये जो दिक्कत है वो नहीं होगी।
मैं सुबह आठ बजे से लेकर यहाँ पर आया हूँ और अपने साथी को लेकर, और जो कि दवाई के लिए पर्ची बनाकर दी गई है डॉक्टर ने, और जो दवाई देने वाला है एक ही कर्मचारी है। अभी तक उस मेरे साथी को दवाई नहीं दी गई और जिसके कारण परेशानी हो रही है। सरकार एक तरफ तो दावा कर रहे हैं हम पूरी पब्लिक को सुविधा दे रहे हैं सरकारी अस्पतालों में। आज ये पोल बिल्कुल साफ खुल गई है कि सरकार के दावे और, और कथनी और करनी में बहुत फर्क है।
हमारे पास पहले तो फार्मासिस्ट पूरे थे, लेकिन तीन चार फार्मासिस्ट तो यहाँ से ट्रांसफर होकर चले गए और दो फार्मासिस्ट एट प्रेजेंट उनकी शादी हुई है तो वो छुट्टी पे चले गए और एक अनलीव पे गया हुआ है। अब हमारे पास चार हैं, उनमें से एक की कोर्ट में ड्यूटी लगा रखी है और एक फार्मासिस्ट है साइकेट्री डिपार्टमेंट में, हम उससे भी काम लेते हैं। तो इसके लिए हमें सीएमओ साहब को अवगत करा दिया गया है कि हमारे पास फार्मासिस्ट भेजो, यहाँ काम बड़ी मुश्किल से चल रहा है।
ऐसा नहीं कि स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करने की दिशा में काम नहीं हुए।
लेकिन सालों से बिगड़ी व्यवस्था को पूरी तरह से पटरी पर लाने के लिए अभी भी ये कोशिशें नाकाफी हैं। ऐसे में गब्बर का यह नुस्खा कितना काम कर पाएगा, ये देखना दिलचस्प होगा। Bureau report, Haryana news.
चलिए तो चर्चा का आगाज करते हैं और इसको समझते हुए कि आपने भी देखा होगा कि मरीजों और डॉक्टरों के बीच अक्सर तू-तू मैं में झगड़े की स्थिति ये सब हो जाती है। क्या उसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि डॉक्टरों की कमी है और एक-एक डॉक्टर दिन भर में उसकी कैपेसिटी से कई गुना ज्यादा मरीजों को देख रहा है और उसके में उसमें अगर वक्त लग जाता है, देर लग जाती है तो कई बार मरीज के जो परिजन हैं उनका पेशेंस भी खत्म हो जाता है। और ये व्यवस्था की कमी और लड़ रहे हैं कौन? मरीज, मरीज के परिजन और डॉक्टर या हॉस्पिटल का स्टाफ। क्या एक बहुत बड़ा कारण ये भी है, समझने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर पंकज वत्स, पूर्व निदेशक स्वास्थ्य सेवाएं हरियाणा, हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं और डॉक्टर अजय गुप्ता सचिव हैं आईएमए गुड़गांव के। आप दोनों का स्वागत है। पंकज जी, पहले आपसे समझना चाहूंगा, अनिल विज साहब कह रहे हैं कि हम ऐसा बिल लेकर आने जा रहे हैं जिसमें जो सरकारी हॉस्पिटल से एमबीबीएस करने करेंगे उनको एक या दो साल के लिए सरकारी अस्पतालों में नौकरी करनी पड़ेगी। इससे डॉक्टरों की कमी जो है वो दूर हो जाएगी।
देखिए, जोरू की बीवी सबकी भाभी, गरीब की जोरू सबकी भाभी, यानी विज साहब को या किसी को भी सब सब जगह सिर्फ डॉक्टर ही डॉक्टर दिखाई देते हैं और डॉक्टरों के प्रति ही इस तरह के डिसीजन लेने की पावर रह जाती है, जबकि अपनी तरफ कोई ध्यान, बाकी व्यवस्थाओं की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जाता। अभी थोड़ी अभी आपके चैनल से मैं सुन रहा हूँ कि वो कह रहे हैं कि दवाई देने वाले फार्मासिस्ट नहीं है, बाकी पैरामेडिकल स्टाफ ने, उनकी कमी तो नहीं है।
हम्म।
तो ये जो मैन मेड प्रॉब्लम है किसी भी अस्पताल की, डॉक्टर जो इलाज कर रहा है उसको छोड़ के बाकी जितनी व्यवस्थाएं हैं उसके लिए तो man made problem man made problems हैं। Sufficient number of paramedical staff is available in Haryana, why they are not recruiting them?
hmm. हम्म।
अगर डॉक्टर हो भी जाएंगे तो रिक्रूट करने की इनकी सोच नहीं है। इनको ये इस तरह का जो बड़ा फैसला है डॉक्टरों को की बॉडीज के साथ, डॉक्टर्स को साथ इन्वॉल्व करके इस तरह के बारे में कुछ विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए, बगैर इस तरह का बिल लाए, क्योंकि इस तरह की कंपल्शन से क्वालिटी गिरेगी, कोई बढ़िया नहीं हो जाएगी। दूसरी बात यह है, दूसरी इसको इसके साथ इसके साथ वही मैं कह रहा हूं कि इसके साथ किसी चीज को जोड़ने की जरूरत है।
डॉक्टरों की कमी दूर करना अगर है, हम्म। हम्म।
लाइक मान लो आपने एमबीबीएस किया और एमबीबीएस के बाद आप कह रहे हैं कि उनको रूरल एरियाज में या बाकी एरियाज में government job, government facilities available कराएंगे, आप उन फैसिलिटीज को प्रॉपर क्यों नहीं कर देते?
हम्म। हम्म।
आप एक देखिएगा, आपको ऐसा क्यों कंपल्शन करना पड़ रहा है, क्यों मजबूर करना पड़ा है? और किसी से मजबूरी में कोई काम कराएंगे तो उससे काम कराना बेहतर रहेगा क्या?
हम्म।
आप ये क्यों नहीं समझने की कोशिश करें कि गुड़गांव जैसी जगह में प्राइवेट हॉस्पिटल्स की भरमार लगी हुई है, वहां तो कोई नहीं रोना रोता कि हमें डॉक्टर्स की कमी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिएगा हरियाणा में, हरियाणा के अंदर ही जो सीजीएचएस की डिस्पेंसरीज हैं, आप जरा उनके डॉक्टर की फैसिलिटीज देख लीजिएगा, उनका तनख्वाहें देख लीजिएगा, पर्क्स देख लीजिएगा, और हरियाणा में जो लगा रखे हैं उनके पर्क्स और उनका बाकी सारी चीज देख लीजिएगा।
हम्म।
तो rather than giving, rather than creating, और ये कब होगा, कब बिल लेके आएंगे, कब क्या होगा, कैसे नहीं होगा।
हम्म।
अरे अभी जो आपने अभी 600 700 विज साहब 800 हजार की डॉक्टर्स की आपने निकाली है पोस्टें, कृपया करके एक काम कर दीजिएगा कि उसका ग्रेड बदल दीजिएगा, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो दिया हुआ है उसका ग्रेड बदल दीजिएगा। जैसे आईएएस ऑफिसर्स की टाइमली प्रमोशंस हैं, अगर एक आईएएस अफसर उस पर जाता है और एक डॉक्टर अगर सर्विस के अंदर जाता है एंट्री लेवल पॉइंट पे, ठीक है, मैं चर्चा में नहीं पढ़ना चाहता कौन बड़ा है कौन छोटा है क्या है क्या नहीं है।
हम्म।
अगर आप चाहते हैं तो जो टाइम स्केल में प्रमोशंस इनको आईएएस ऑफिसर्स को दी जाती है, वही आईएएस वही वो टाइम स्केल प्रमोशंस आप सरकारी डॉक्टरों को दीजिए।
इसको अगर सरल भाषा में हम समझें तो आप ये कह रहे हैं कि डॉक्टर्स जो हैं, सरकारी डॉक्टर जो है, उनको फैसिलिटीज, चाहे वो तनख्वाह के उस पे कहें या उनको बाकी जो फैसिलिटीज मिलनी है वो अच्छी कर देंगे तो ये बिल लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
बिल लगाने की जरूरत ही नहीं है।
डॉक्टर गुप्ता, आप इस फैसले से सहमत हैं? क्योंकि उनका तर्क है, वो कह रहे हैं कि सरकारी अस्पताल में जहां हम पढ़ाते हैं बच्चों को, जहां एमबीबीएस कराते हैं, उन पर सरकार का बहुत सारा पैसा खर्च होता है, तो उनकी जिम्मेदारी भी समाज के प्रति, सरकार के प्रति या उनके पेशे के प्रति है, इसलिए उनको एक साल या दो साल नौकरी करनी चाहिए सरकारी विभाग में, इससे समस्या दूर हो जाएगी।
देखिए, ऐसा है, सबसे पहले तो मैं Haryana News को ये मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि ये इशू उन्होंने बार बार उठाया है। मुझे याद है आज से तीन चार महीने छः महीने पहले भी ये प्रोग्राम हुआ था। लेकिन अब बीजेपी की जो सरकार जब दोबारा सत्ता में आई है तो हो सकता है कि उनकी जो पिछले पाँच साल की गलतियां हैं मेडिकल विभाग के व्यवहार में, उसको वो उसको वो इम्प्रूव करना चाहती है। कुछ कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिनको, जैसे डॉक्टर का रिक्रूटमेंट अभी बताया है, डॉक्टर की पोस्टें निकाली हैं उन्होंने, पोस्ट निकाली हैं, but the level of entry is that of medical officer. Medical officer की उन्होंने पोस्टें निकाली हैं एंट्री लेवल की। कहीं ना कहीं बीजेपी सरकार को हरियाणा में ये ये उनके सामने साबित हुआ है कि डॉक्टरों की कमी है सिविल हॉस्पिटल में, ना सिर्फ गुड़गांव में बल्कि हर हर सिटी के अंदर, ज़्यादा जगह।
हम्म। ज्यादातर जगहों से ही। हम्म।
तो ये तो एक welcome move मैं समझता हूं कि भाई वो रिक्रूटमेंट कर रहे हैं।
हम्म।
अब बात आई दूसरी की सरकारी मेडिकल कॉलेज में जो लोग एमबीबीएस करते हैं, एमबीबीएस करने के बाद एक साल की इंटर्नशिप होती है। अब ये कह रहे हैं विज साहब की बिल लेके आएंगे कि उस इंटर्नशिप के बाद वो डेढ़ दो साल सरकारी हॉस्पिटल में उनको काम करना चाहिए, मरीजों को देखना चाहिए।
कोई आपत्ति नहीं है इसके अंदर अगर वो काम करते हैं, लेकिन उसके बदले में उसको उनको भत्ता कितना मिलेगा, उनको सैलरी कितनी मिलेगी? क्योंकि आमतौर पे डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर एमबीबीएस करने के बाद, इंटर्नशिप करने के बाद अपनी तैयारी करता है, उसको पोस्ट ग्रेजुएशन करना होता है, एमडी या एमएस करना होता है। और आजकल तो एमडी या एमएस करने के बाद सुपर स्पेशलाइजेशन का जमाना है कि उसमें हम डीएम करते हैं, एमसीएच करते हैं। तो कहीं ना कहीं वो जो डॉक्टर है, जब वो डेढ़ साल या दो साल अपनी जिंदगी के सरकारी हॉस्पिटल में देगा तो उस टाइम तक वो एमडी नहीं कर पाएगा, एमएस नहीं कर पाएगा, वो दो साल उसके सेवा में लग गए हैं। तो क्या विज साहब ये सोचते हैं कि जो डॉक्टर डेढ़ दो साल अपनी पढ़ाई के बाद, एमबीबीएस करने के बाद, ट्रेनिंग के बाद सरकारी हॉस्पिटल में काम करेंगे तो उनको कुछ कोटा कुछ मिलेगा, उनको पीजी में आगे जाने का, उनको कोई आगे मौका मिलेगा स्पेशलाइजेशन या सुपर स्पेशलाइजेशन में जाने का? दूसरी चीज, क्या उनको सैलरी प्राइवेट के कंपैरिजन में, गवर्नमेंट प्राइवेट के कंपैरिजन में कैसे मिलेगी?
हम्म।
आजकल कोई भी डॉक्टर सरकारी महकमे में नहीं जाना चाहता।
हम्म।
क्यों? मेडिकल ऑफिसर में जाते हैं, उनके अपग्रेडेशन नहीं होता है, कोई किसी का प्रमोशन नहीं हो पाता है।
हम्म। मतलब आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो जुड़ी हुई बाकी जो कंसर्न्स हैं डॉक्टर्स की, जैसे आपने कहा कि इसके आगे अगर पढ़ाई करनी है तो क्या एडमिशन्स के समय आपने सरकारी नौकरी की है उसका फायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, और जिस दौरान काम कर रहे हो वहां सैलरी, तो अगर ये सब देख लिया जाए तो हो सकता है ये।
जी जी जी। जी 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 जी। ये हो सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन आप एक एक डॉक्टर्स को उनका फ्यूचर के हिसाब से बना के देंगे तो डॉक्टर्स इसको एक्सेप्ट करने में उनको अच्छा रहेगा, क्योंकि वो एक नया डॉक्टर है जिसने नई एमबीबीएस कर रखी है, इंटर्नशिप कर रखा है, उसको डेफिनेटली जब वो डेढ़ दो साल सरकारी हॉस्पिटल में काम करेगा उसको बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलेगा, उसको काम के प्रति बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलेगा। लेकिन साथ में अगर उसको लगेगा कि उसके आगे की जो रास्ता है उसको उसमें हेल्प मिल रही है, पीजी करने में हेल्प मिल रही है, और दो साल जब वो काम करेगा तब उसको सैलरी ठीक मिल रही है, अपना घर का खर्चा खर्चा पानी चलता रहेगा, तो जरूर वो लोग ये दो साल काम करेंगे और डेफिनेटली सरकार को भी इसकी मदद मिलेगी, क्योंकि इतने
हम्म। ठीक है पंकज जी, आप इससे सहमत हैं कि अगर भाई आगे की पढ़ाई के लिए ये जो हमने एक साल नौकरी की सरकारी, उसका फायदा मिलेगा, सैलरी अच्छी मिलेगी, तो ये किया जा सकता है?
देखिए अभी ये ये तो ऑलरेडी सरकार कर चुकी और उस करने के बाद वो अब वो सिस्टम भी खत्म हो गया है। पहले हरियाणा सिविल मेडिकल सर्विसेज की रिजर्वेशन होती थी मेडिकल कॉलेजेस में, अब वो किसी कारण से शायद कोई कोर्ट केस हुआ या कोई कारण हुआ है, वो रिजर्वेशन अब खत्म हो गई है, वो रिजर्वेशन नहीं हो पा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो उल्टा कह रहा हूँ, देखिए मोदी जी ने अभी जो मैं बजट पर चर्चा कर रहा था तो मेरे ध्यान में लाया गया था कि वो कह रहे हैं कि हर एक मेडिकल कॉलेज के साथ एक एक जिला जुड़ेगा।
हम्म।
एक एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जोड़ा जाएगा और जो वहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे, बाकी करेंगे, उनके क्यूरिकुलम में ही वहाँ पे पोस्टिंग्स और वहाँ पे चीज़ें जुड़ जाएंगी।
हम्म। हम्म।
तो जैसे कि इन्होंने ध्यान में दिया कि आप किस सबका इक्वल अधिकार है ना, चाहे मैं गवर्नमेंट कॉलेज से एमबीबीएस करूं, चाहे मैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस करूं, एट पार हूं ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो उसको हक है पीजी करने का, वो हक मुझे भी हक है पीजी करने का।
हम्म।
तो अगर पोस्ट ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएशन में ही उस पोस्टिंग को उसका part and parcel district hospital में मान लिया जाएगा और उस वो पोस्टिंग के दौरान ही उसकी पोस्ट ग्रेजुएशन भी साइमल्टेनियसली चल रही हो गई, तो कोई मना नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिएगा अभी जो जुडिशरी ने अपना पे कमीशन अपने जो उन्होंने रखा था उसकी रिकमेंडेशंस आई हैं, उन्होंने हर लेवल पे तीन गुना थ्री टाइम्स उन्होंने सैलरी अपग्रेड के लिए कहा है।
हम्म। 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 ठीक है,
ठीक है, क्योंकि अगर आपको हायर अच्छी अच्छी तरह के जजेस चाहिए, अच्छी तरह की चीजें चाहिए, तो उनको फाइनेंशियल उनके लिए लिमिटेशन नहीं होनी चाहिए। Why they should go in private practice and all that.
हम्म।
तो अगर अगर जो डॉक्टर और गवर्नमेंट गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में कौन जाते हैं, ये कोई खैरात नहीं दे रही है सरकार, वो अपनी मेरिट के आधार पर जाते हैं।
हम्म।
टॉप मोस्ट स्टूडेंट्स है, they want to serve the society.
हम्म।
और ऐसे लोगों को फिर आप बंधन में बांध दोगे, दो साल के लिए करेगा, बाकी करिएगा, उनको पोस्ट ग्रेजुएशन भी नहीं करने देंगे आप इस, इस, उस चक्कर में, तो आप और डिग्रेड करेंगे सिस्टम को।
ठीक है, एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे यहाँ रुकना होगा। नहीं ठीक है, इस पे इस पे हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इसमें एक एंगल ये भी है जो एक आम आदमी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेजर कंसर्न है वो ये कि जो नए नए डॉक्टर बन के आएंगे और जो एक्सपर्ट्स जिनके सालों का एक्सपीरियंस होगा, उनके काम करने के तरीके में और उनके आप मरीजों के देखने में, उनके इलाज में भी फर्क होगा। तो क्या सिविल हॉस्पिटल में सिर्फ नए रंगरूटों के जरिए ही काम हो जाएगा? ये भी एक बड़ा सवाल है। छोटे से ब्रेक के उस पार इस पर भी करेंगे चर्चा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारे साथ दो खास मेहमान इस वक्त स्टूडियो में जुड़े हुए हैं। डॉक्टर वत्स, आपसे समझना चाहूंगा, एक तो ये प्रॉब्लम है कि भाई जो आप फैसिलिटीज दे रहे हैं डॉक्टर्स को वो कम है, प्राइवेट वाले ज्यादा बेहतर दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली किसी का भी अधिकार है कि उसको जहां ज्यादा अच्छी सैलरी मिलेगी, ज्यादा अच्छी सुविधाएं मिलेगी, वो वहां जाएगा। तो सरकारी में आप सुविधाएं बेहतर कर दीजिए, सैलरी बेहतर कर दीजिए, डॉक्टर आएंगे, कमी दूर हो जाएगी। लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले मेरा जो एक कंसर्न था कि जो नए डॉक्टर आएंगे और जो अनुभवी डॉक्टर हैं उनके इलाज में फर्क तो होगा आसमान जमीन का, तो ये क्या सारे सरकारी अस्पताल में ये नए डॉक्टरों की भर्ती से काम हो जाएगा?
देखिए, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो पॉलिसी बनाई है वो बहुत बेहतरीन पॉलिसी बनाई है। उन्होंने कहा है कि अब हर एक मेडिकल कॉलेज के साथ एक उसको जोड़ा जाएगा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल को जोड़ा जाएगा।
डिस्ट्रिक्ट को। हम्म।
और उसका फ़ायदा क्या होगा कि वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स जो वहाँ जो मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स भी वहाँ पर आएंगे, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के डॉक्टर्स भी वहाँ जा पाएंगे, आदान प्रदान होगा और जो continuous process of training, in house training, वो ज़्यादा बढ़ेगी। तो ये ये ज़्यादा बेहतरीन सिस्टम है। और अब जब ये पॉलिसी बना रहे हैं, इसके रूल्स रेगुलेशन बना रहे हैं, तो rather than putting this particular के दो साल का तीन साल का, अगर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के साथ जोड़ के अगर इसको पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ जोड़ देंगे, ठीक है ना, आप you can have a उसी हिसाब से आप पोस्ट ग्रेजुएशन का भी सिस्टम डेवलप कर सकते हैं ना। अब तो एनएमसी भी बन गया है। तो मेरा कहने का, मैंने आपसे पहले भी अनुरोध किया था कि भी आप जो स्टेक होल्डर्स हैं उन ऑर्गेनाइजेशंस को बुलाकर, या स्टूडेंट्स यूनियंस हैं, आईएमए हैं, बाकी जो मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन हैं, स्पेशलिस्ट, सुपर स्पेशलिस्ट हैं, उन सबके साथ इसके ऊपर इंटरेक्शन करते हुए कोई इस तरह की पॉलिसी लेकर आनी चाहिए जो सबके लिए फायदेमंद हो। ये जो एकदम से कहा कि ये डंडा घुमा दीजिएगा, चाबुक घुमा दीजिएगा, इससे नहीं फायदा होने वाला है।
ठीक है
अब जैसे मैंने कहा ये पॉलिसी लेके आ रहे हैं कि हर एक मेडिकल कॉलेज के साथ एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल को जोड़ेंगे, ये बहुत बड़ा विजन है जिसने भी जिस भी विजन को लेके आया।
हम्म। ठीक है डॉक्टर गुप्ता, आपको भी लगता है, मैं जो दूसरा एक आम आदमी के पॉइंट ऑफ व्यू से डॉक्टर्स का कंसर्न तो ठीक है अपनी जगह पे है और वो जेन्युइन कंसर्न है, लेकिन आम आदमी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो सिविल हॉस्पिटल या बाकी सरकारी पीएचसी सीएचसी में जाता है इलाज करने के लिए, क्या उसके लिए भी ये एक परेशानी होगी कि नए नए डॉक्टर्स अगर वहां रहेंगे, क्योंकि अगर हर साल ये हो रहा है प्रैक्टिस तो एक बहुत बड़ी संख्या होगी, बहुत बड़ी तादाद होगी जिसमें नए डॉक्टर्स होंगे, तो उनके साथ भी अन्याय होगा जो लोग वहां पहुंच रहे हैं।
देखिए, ऐसा है कि हम बात करते हैं डॉक्टर पेशेंट रेशो की।
हम्म।
समस्या पहले समस्या ये थी कि जी पेशेंट ज़्यादा है, डॉक्टर कम है। अब सरकार चाहती है कि वो रिक्रूट करेंगे। अब डेफिनेटली जब वो रिक्रूट करेंगे, वो नए एमबीबीएस डॉक्टरों को रिक्रूट करेंगे। मैं मानता हूं इस बात की कि उनको एक्सपीरियंस नहीं रहेगा, लेकिन देखिए कुछ ना से कुछ तो अच्छा है। अगर हमारे सिविल हॉस्पिटल में, पीएचसी में, जहां भी है, इन डॉक्टरों को भेजा जाता है काम करने के लिए, जहां जिस पीएचसी में कोई भी डॉक्टर नहीं था, एक डॉक्टर अवेलेबल रहेगा, कम से कम जो जनरल जो जनरल समस्याएं हैं पेशेंट की उसको सॉल्व कर देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब सारे काम एक साथ नहीं हो सकते हैं कि अब सरकार की मंशा ये रही है कि भाई अब चलो हम चलो डॉक्टरों की कमी थी, हम डॉक्टरों को रिक्रूट करते हैं, डेढ़ दो साल उनसे काम कराते हैं, लेकिन ये होना चाहिए कि ये जो डेढ़ दो साल है ये डॉक्टर पे थोपना नहीं चाहिए, ये डॉक्टर की मजबूरी नहीं बनानी चाहिए उनको कि आपको अगर आपने सरकारी मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की है कि आपको दो साल करना ही पड़ेगा, आप उसको बाउंड कर रहे हैं।
हम्म। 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 मतलब वही जो पंकज जी कह रहे हैं कि भाई आप फैसिलिटीज इतनी अच्छे कर दो, आप सैलरी इतनी अच्छी कर दो कि लोग खुद ब खुद आ जाएं।
आप बाउंड जी देखिए ऐसा है, पहले क्या होता था, एमबीबीएस करने के बाद अपने आप ही जो डॉक्टर होते थे वो वहीं कंटिन्यू करते थे, वो सीनियर रेजिडेंसी ज्वाइन करने की कोशिश करते थे ताकि उनको एक्सपीरियंस भी मिले और सैलरी भी मिले।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज क्या होता है कि जैसे उन्होंने एमबीबीएस किया, इंटर्नशिप की, लोग जो नए डॉक्टर हैं वो प्राइवेट हॉस्पिटल की तरफ जंप करते हैं। मेदांता है आपका गुड़गांव में, आर्टिबिस है, गंगाराम हॉस्पिटल है, बहुत सारे हॉस्पिटल है।
बहुत सारे हॉस्पिटल
क्यों? उनको ना तो सिर्फ एक्सपोजर अच्छा मिलता है, उनको एनवायरनमेंट अच्छा मिलता है, बल्कि उनको सैलरी अच्छी मिलती है।
ठीक है, अब जल्दी से 10-10 सेकंड के कमेंट। डॉक्टर पंकज, एक बात बताएं कि ये लागू किया जा सकता है, साथ ही साथ सैलरी और बाकी फैसिलिटीज बेहतर करने तो?
हाँ बिल्कुल, फैसिलिटीज क्या है, सिस्टम को आप ऐसा बना दीजिए कि अपने आप अट्रैक्शन होगी। आप समझिएगा, आप कोई भी डॉक्टर वो एमबीबीएस करने के बाद पीजी करना चाहता है, समाज की सेवा करना चाहता है, काम करना चाहता है, उसको कोई भी वो आ ही इस काम के लिए रहा है, उसकी नेचर, स्वभाव स्वाभाविक रूप से इस तरह का है कि वो दूसरों की सेवा करना चाहता है।
हम्म हम्म हम्म
अदरवाइज वो डॉक्टर नहीं बनेगा ना, वो किसी और फील्ड में चला जाएगा, इंजीनियर बनेगा, कुछ और चला जाएगा वहां पे।
हम्म नहीं सर, पैसे भी मोटे हैं, वो उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं हम उस पार्ट को।
और खर्चा आप, आप जो बात कह रहे हैं, जो आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल की कितनी सीटें हैं और प्राइवेट हॉस्पिटल की कितनी सीटें हैं।
हाँ हाँ ठीक है, वक्त कम है, जल्दी से एक आखिरी कमेंट डॉक्टर गुप्ता आपसे। ये ठीक है जो वेद साहब सोच रहे हैं, बस इसमें बाकी जो चीजें हैं उसको दुरुस्त करने की जरूरत है।
मुझे बिल्कुल ठीक है, एक ब्लैक एंड व्हाइट पे इनको एक पॉलिसी बनानी पड़ेगी।
हम्म
They will have to have एक विजन होना चाहिए कि हम जो डॉक्टर दो साल काम करेंगे, हम उनकी तरफ से उन डॉक्टर को क्या करेंगे।
हम्म ठीक है, जल, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से।
एक, एक मेरे पास मेरे दिमाग में एक सजेशन आया है कि रादर देन ये कहें कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की व्यवस्था करेंगे, उनको ये चाहिएगा करना चाहिए कि जो हरियाणा के छात्र जो एमबीबीएस करना चाहते हैं, अगर उनको सरकारी यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो यहाँ की प्राइवेट सीटों की फीस सरकार देगी और उनको आप कहिएगा कि फीस हम देंगे ताकि आप बाद में आने के बाद उसमें हमारे अस्पतालों में काम करोगे।
हम्म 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 चलिए ठीक है, उम्मीद उम्मीद करते हैं कि व्यवस्था तक आपकी बात ठीक है।
सरकार इन्वेस्ट करे, सरकार पहले इन्वेस्ट करे और इन्वेस्ट करने के बाद उससे आशा करे।
बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं कि ये सजेशंस जो हमारे पैनल में बैठे दोनों डॉक्टर्स ने दिए हैं या इस तरह के और जो सुझाव आए अनिल विज साहब के पास, तो बिल पेश करने से पहले इन सुझावों पर भी विचार हो, ताकि ठीक है आपकी नीयत जरूर है कि आप समस्या का समाधान करना चाहते हैं, लेकिन वो समाधान डॉक्टरों के लिए समस्या न बने, इसको भी सुनिश्चित करना सरकार का ही काम है। फिलहाल इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।